पार्टी में कोई कह रहा है सम्मान नहीं है, तो दूसरी पार्टी कह रही है कि अंदरूनी जो घमासान है वो मचा हुआ है। बहरहाल चर्चा करेंगे Upendra Kushwaha के बयान को लेकर और जो रार इस वक्त सम्मान को लेकर आरजेडी में छिड़ी हुई है उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता और पूर्व विधायक Shakti Yadav. क्यों सम्मान नहीं मिल रहा राजद में और क्यों कहा जा रहा है कि जो राष्ट्रीय जनता दल अपने पार्टी के नेता का नहीं हुआ वो रघुवंश बाबू का होगा?
राष्ट्रीय जनता दल में नेताओं का सम्मान ही नहीं है, बल्कि नेताओं का अरमान है कि पार्टी ऊंचाइयों तक पहुंचे। जो लोग राष्ट्रीय जनता दल की तरफ निहारते हैं, अपने घरों में एक बार देखें कि जिनके आचरण से दिग्विजय सिंह ने स्वर्ग का रास्ता सुधार लिया, जॉर्ज साहब स्वर्ग के रास्ते सुधार लिए, शरद जी का क्या हुआ किसी से छुपा हुआ नहीं है, क्या हासिल किया प्रभुनाथ सिंह जी का यह किसी से छुपा हुआ नहीं है, विजय कृष्ण जी को सटा करके किसने बर्बाद किया यह भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। राजद के अंदर में कोई नाराजगी के स्वर आए, नेता अगर कहें कि हम नाराज हैं तो बात हो, कौन नेता हमारे बोले हैं? एक भी नेता ने नहीं कहा कि हम नाराज हैं। तो जो नाराज के स्वर आ रहे हैं जदयू में, lalan singh कहते हैं कि उस समय के राष्ट्रीय अध्यक्ष का निर्णय था मंत्रिमंडल में नहीं शामिल होने का, इस समय का राष्ट्रीय अध्यक्ष का निर्णय है शामिल होने का। आरसीपी कहते हैं कि मुख्यमंत्री का निर्णय है। उसके बाद में स्वयं Upendra Kushwaha, जिनको राह चले लोग कहते हैं Upendra Kushwaha को नीतीश जी, वो राह चले लोग बोलते हैं कि हमको पता नहीं है। तो सवाल ये उठता है कि जिनके अपने घर ही में आग लगे हुए हैं, वो चाहते हैं कि आग की लपटें किसी दूसरे के घरों में हम भेजें तो आग हमारे यहाँ नहीं आने वाला है। वो आग ऐसा लगा है जदयू के अंदर में कि वो स्वयं ही उसमें लीन हो जाएगी और विलीन भी हो जाएगी।
एक बड़ा सवाल तो है ना शक्ति जी कि जिस दिन से तेज प्रताप ने बड़े बड़े बातें उनके बात की जाए तो जगदानंद सिंह के खिलाफ बोली थी, उसके बाद से ही वो पार्टी दफ्तर नहीं आते।
नहीं, ऐसा नहीं रहा। वह आदरणीय जगदाव उसके पहले से नहीं आ रहे हैं, शायद आपको ज्ञात होना चाहिए। जगदाव अस्सी साल उम्र प्राप्त कर लिए हैं और नियमित तौर पर वो आते हैं और बीच बीच में जब उनकी सेहत अलाउ नहीं करता है तो एक आध सप्ताह रेस्ट भी मारते हैं। तो इन परिस्थितियों में सिर्फ नहीं आना नाराज़गी के कारण नहीं हो सकता है। नाराज़गी के अगर स्वर उठते, उनको लगता कि कोई बात होता तो उनका बयान आता। वो चीज़ें खुल करके कुछ तो मेरे यहाँ है नहीं, सब सामान्य है। लोग चाहते हैं कि नहीं यहाँ भी हम रंग कुछ पिरोएं विरोधी दल के लोग, तो वो तो संभव नहीं ना है। यहाँ यहाँ सब एक है और सब लोग सशक्त और मजबूत हैं। हमारे यहाँ एक से एक कद्दावर नेता, जिन वर्गों की बात करते हैं उस वर्ग से कद्दावर नेता देश की राजनीति को प्रभावित ही नहीं किया है, उन्होंने देश में एक अपनी पहचान छोड़ी है। इन लोगों ने क्या करवाया अपने लोगों से? सब लोगों को इन्होंने आनंद मोहन का क्या हासिल किया जी?
nitish kumar जी ने, तो नाम बताया सब लोगों का, सबको इन्होंने बारी बारी से बर्बाद किया और आज आंसू घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं। जहाँ कुछ है ही नहीं वहाँ आरोप लगा रहे हैं। तो सब
पंचायत चुनाव को लेकर जो प्रस्ताव था वो आयोग ने सरकार को भेजा था, उस पर मुहर लगी है। कैसे इसको राष्ट्रीय जनता दल देखती है, क्योंकि बीजेपी ने कह कह दिया है कि जो उनके पार्टी के लोग होंगे या कार्यकर्ता होंगे उनको मदद करेगी भाजपा।
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल अपने सभी सम्मानित कार्यकर्ताओं को यह संदेश भी दिया है और हम लोगों ने स्पष्ट तौर पर इन बातों को अंगीकार किया है कि जो सशक्त और मजबूत हमारे साथी जो सामाजिक उन्नयन में उनकी महती भूमिका होती है वो लोग पार्टिसिपेट करेंगे, लोग सहयोग करेंगे, जीतेंगे और बहुयात सीटें राष्ट्रीय जनता दल गठबंधन के लोग जीत करके आएँ, इसकी बाकायद होगी। और एक बात और जान लीजिए, चूँकि दलगत चुनाव नहीं है तो निश्चित तौर पर जो गांधी जी का, बापू का जो सपना ग्राम स्वराज को सशक्त करने का था, उस दिशा में राष्ट्रीय जनता दल निश्चित तौर पर दल की सीमा से हट करके बिल्कुल जो सामाजिक ताना बाना है वो उसको अक्षुण्ण बनाए कर करे हर हाल में सशक्त लोग, प्रभावकारी लोग, उन्नयनकारी लोग जीत करके आए, यही हम लोग की कोशिश है और इस दिशा में काम भी कर रहे हैं।
हाँ, हमारे साथ थे राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता shakti singh yadav. बात अगर की जाए जो रार छिड़ी हुई है राष्ट्रीय जनता दल के अंदर और जो सवाल लगातार जेडीयू के अंदर चल रहा है खींचातनी को लेकर, साथ ही साथ पंचायत चुनाव में किस तरीके का माहौल और किन रणनीतियों के साथ राष्ट्रीय जनता दल दमखम दिखाएगी, इन तमाम मुद्दों पर हमने उनसे चर्चा की। आप बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ, खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहे।